नमस्कार दोस्तों, drama queen rakhi sawant, drama queen इसलिए कि वो लगातार ड्रामा करती रहती हैं और राखी सावंत जो कि विवादों से और ड्रामा से उनका नाता रहा है, कुछ से कुछ उटपटांग बातें करते रहती हैं और अब उन्होंने जो एक ताज़ा बयान जारी किया है वो सुशांत सिंह राजपूत से संबंधित है और बहुत ही आश्चर्यजनक बातें, पता नहीं क्यों, शायद वो सुशांत के जो फैंस हैं उनकी भावनाओं से खेलना चाहती है या ऐसे ही उटपटांग बकवास करने की उनकी आदत है जो कि उन्होंने कल किया है। चलिए मैं विस्तार से आपको बताता हूं कि आखिर उन्होंने कहा क्या है। उनका यह कहना है कि सुशांत सिंह की आत्मा को नहीं मिली है शांति और पुनर्जन्म उनका होने वाला है। आपको पता ही है कि सुशांत सिंह राजपूत को इस दुनिया से गए हुए करीब दो साल बीतने वाले हैं और उनके फैंस आज भी लगातार सोशल मीडिया पे और ग्राउंड पे न्याय की आवाज उठाते हैं और वो कभी नहीं भूले हैं। लेकिन इस बात को लेकर के बहुत लोग गलत तरीके से बयानबाजी करते हैं और फायदा उठाना चाहते हैं। मैं आपको बता दूं कि सुशांत को लेकर के ये दावा bollywood की ड्रामा क्वीन राखी सावंत ने किया है। उनका ये कहना है कि सुशांत का पुनर्जन्म होगा और इस बार वो राखी सावंत की कोख से जन्म लेंगे। और वो कहती हैं कि सुशांत उनके सपने में आए, जिसके बाद उन्हें जोर का झटका लगा। उन्होंने तुरंत उठकर पूछा कौन, जिस पर उन्हें आवाज आई सुशांत सिंह राजपूत। उन्होंने कहा कि वो फिर से जन्म ले रहे हैं, जिसके बाद राखी सावंत ने पूछा कि कैसे। ये सुनकर सुशांत ने जवाब दिया कि वो उन्हें इसके बारे में बताएंगे। लेकिन फिर राखी के जिद करने पर उन्होंने बताया कि वो उनकी कोख से जन्म लेंगे। इसके अलावा राखी सावंत ने बताया कि सुशांत कह रहे थे कि इंडस्ट्रीज के लोगों ने उन्हें काफी परेशान किया, ऐसे में वो जी करके क्या करते। उनका शरीर भले इस दुनिया से चला गया है लेकिन उनकी आत्मा जिंदा है, वो किसी को भी नहीं छोड़ेंगे। इसके बाद राखी कहती हैं कि सपने के बाद जब उनकी आंख खुली तो घड़ी के चार बज रहे थे और सुबह का सपना सच होता है। ऐसे में राखी का ये कहना है कि उनका ये भी सपना सच होगा और राखी की ये बातें काफी हैरान कर देने वाली है, क्योंकि मैं बात करूं राखी की तो राखी ऐसे ही उल्टे पुल्टे कुछ भी बोलते रहती हैं। अभी बिग बॉस में बड़ा बवाल मचाया, दूसरी शादी में बवाल मचाया, कुछ भी कहती हैं। और अब जब लगा कि सुशांत के फैंस सुशांत को याद करते हैं, एक बहुत बड़ा भारत और पूरे वर्ल्ड वाइड सुशांत के फैंस मौजूद हैं, तो कुछ ऐसा बोला जाए ताकि सुशांत के फैंस जो हैं वो कंफ्यूज होते रहें। और यही किया राखी सावंत ने। और राखी सावंत ने सुशांत सिंह राजपूत का क्या बताऊं मैं, कह सकते हैं कि भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने की पुरजोर कोशिश किया है राखी सावंत ने।